Hello all, welcome to Muft Study. आज हम क्लास 8 की हिस्ट्री का पहला चैप्टर कवर कर रहे हैं। CBSE board की बुक है क्लास 8 की हिस्ट्री। इसका पहला चैप्टर है introduction, how when and where. इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें जिससे कोई भी वीडियोस आपकी मिस ना हो। तो स्टार्ट करते हैं। अ, इससे पहले हम लोग प्रीवियस क्लासेस में पढ़ के आए हैं एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में, ancient period, medieval period. Class 6 में हमने पढ़ा होगा एंशिएंट पीरियड। अब हम लोग क्लास 7 में हम लोगों ने पढ़ा आपका मिडिवल पीरियड। अब हम लोग एट्थ क्लास में पढ़ेंगे मॉडर्न पीरियड क्या है आपका। During this period, Indians saw a remarkable changes in the politics, economic, social life of the people. इस पीरियड में इंडिया ने बहुत ज़्यादा चेंजेस देखे हैं पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल लाइफ में। द मॉडर्न पीरियड जो बिगन होता है वो 18 सेंचुरी से स्टार्ट होता है। The modern period began in the 18th century and is characterized by industrialization, urbanization, colonization, scientific progress and rationalism and humanism. इन सब पे, इन सब की बातें करेंगे इस पीरियड में। और इस पीरियड की मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ही यही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन, अर्बनाइजेशन, कॉलोनाइजेशन। इस पीरियड में क्या-क्या हुआ था उसके बारे में हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे इस बात करेंगे। The frame under the history, तो वी हैव स्टडीड, हम लोग इससे पहले भी पढ़ चुके हैं क्लास 6 में और 7 में पढ़ के आए हैं कि जो हिस्ट्री का जो टाइम पीरियड होता है वो अलग-अलग देशों में, अलग-अलग पार्ट ऑफ द वर्ल्ड्स में अलग-अलग टाइम पीरियड है। In Europe the medieval history said to be have begun in six century and ends in 15। Europe में कहा जाता है कि सिक्स सेंचुरी से लेकर फिफ्टीन सेंचुरी का जो टाइम था उसको हम लोग मिडिवल हिस्ट्री बोलते हैं। While in India the period start with eighth century and ends in eighteen century. India started witnesses remarkable changes in its political, economic, social and cultural life from the later part of the 18th century. अब 18th सेंचुरी के आखिरी दौर में इंडिया में रिमार्केबल चेंजेस आए थे उसकी पॉलिटिकल लाइफ में, लोगों की इकोनॉमिकल लाइफ में, सोशल और कल्चरल लाइफ में। The modern period extend रफली from the middle of the 18th century to the contemporary times. 18 century से एक्सटेंड हो गया था आपका मॉडर्न पीरियड। दैट, और ये लगभग 250 साल की इंडिया की इंडियन हिस्ट्री को कवर करता है। मॉडर्न पीरियड आपका लगभग 250 साल की इंडियन हिस्ट्री को कवर करता है। The time frame under the history also change the focus of the history. अब जो भी टाइम पीरियड हिस्ट्री में होता है वो बेसिकली किस पे डिपेंड करता है, आप किस चीज़ की रिसर्च कर रहे हैं, किस चीज़ की स्टडी कर रहे हैं, उस फोकस पे डिपेंड करता है आपका time period. For example, British historian focus on the rule of each Governor General of India, their activities, policies and achievement to study the history of India. जो ब्रिटिश हिस्टोरियन थे उनका जनरली जो फोकस होता था वो गवर्नर जनरल जो होते थे इंडिया के, उनकी लाइफ पे फोकस होता था, क्या एक्टिविटीज थी उनकी, क्या पॉलिसीज थी, क्या अचीवमेंट थी, उस पे वो लोग फोकस करके history लिखते थे। इंडिया की history पे उनका बेसिक फोकस उस पे था। They did not focus on the activities of the Indian and the condition of our society. वो इंडिया के लोगों की एक्टिविटीज पे कोई ध्यान नहीं देते थे। बेसिकली उनका जो मेन मकसद था, मेन फोकस था गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, उनकी ज़िंदगी के बारे में, उनकी पर्सनालिटी, उनकी शख्सियत कैसी थी, उनके बारे में वो फोकस करते थे basically. In 19th century, many British historians like James Mill were very critical of Indian culture. 19 century में एक आपका हिस्टोरियन आया जिसका नाम था जेम्स मिल। उसने बेसिकली एक बुक पब्लिश करी, a 3 volume work, a history of British in British India in 1870s। और उसने इंडियन history को 3 पार्ट में डिवाइड करा। इंडियन history के पीरियड को 3 पार्ट में डिवाइड करा, Hindu, Muslim and British. His division was based on the religion. उसका जो डिवीजन था बेसिकली रिलीजन पे डिपेंड करता था। जो रूलर उस जमाने में रूल करता था उसके रिलीजन पे उसका डिवीजन था, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। तो हिंदू पीरियड एक बन गया कि जब हिंदू रिलीजन, हिंदू रूलर ने रूल करा उसको हिंदू पीरियड उसने कहा, मुस्लिम रूलर ने रूल करा उसको उसने मुस्लिम पीरियड बोला, और जब ब्रिटिशर्स ने इंडिया पर रूल करा तो उसने उसको ब्रिटिश पीरियड बोला। James Mill was of the view that all Asian societies were at lower level of civilization than the Europe. उसका एक व्यू ये था कि जितनी भी एशियन सोसाइटीज हैं उनका लेवल बहुत लो है as compare to the Europe. He said that during the reign of Hindu and the Muslim rulers, social life in India was dominated by caste, taboos, religions, intolerance and superstition practices. उसका ये कहना था कि जब हिंदू और मुस्लिम रूलर का राज था, जब उस ज़माने में इंडिया में कास्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा था, रिलीजन्स इंटॉलरेंस बहुत ज़्यादा था और अंधविश्वास, सुपरस्टिशन प्रैक्टिसेस बहुत ज़्यादा थी। It was only the British who could civilize India. और उसका मानना था कि ये ब्रिटिश ही हैं जो इंडिया को सिविलाइज कल्चर दे सकते हैं, इंडिया को सुधार सकते हैं। He thought that India was not capable of any progress without the British. उसको ये लगता था कि ब्रिटिशर्स के बिना इंडिया कोई प्रोग्रेस नहीं कर सकता। तो उसका कहना था कि ब्रिटिशर्स को इंडिया के सारे पार्ट्स पे कब्जा कर लेना चाहिए और रूल करना चाहिए, जिससे वो लोगों को सुधार लाएं और इंडिया को सिविलाइज कर सकें।
But James division was full of drawbacks. और जो उसका डिवीजन था वो उसमें बहुत सी खामियां थी। बेसिकली खामियां क्या थी कि इसका टोटल इसका डिवीजन रिलीजन बेस्ड था। रूलर जो उस जमाने के होते थे उसके डिवीजन पे इसने, उसके रूलर्स के रिलीजन पे इसने डिवीजन कर रखा था। तो हम किसी भी पीरियड को, history के किसी के पीरियड को हिंदू या मुस्लिम के पीरियड के हिसाब से नहीं बता सकते हैं। बेसिकली ज़रूरी नहीं है कि इसने जो बोला कि एक हिंदू पीरियड है और एक मुस्लिम पीरियड है, लेकिन इंडिया की history में ऐसा कभी नहीं था। हिंदू पीरियड और मुस्लिम पीरियड नहीं था। हर जगह पे अलग-अलग रूलर्स रूल करते थे और उनका अलग-अलग रिलीजन था, अलग-अलग फेथ को फॉलो करते थे। ऐसा नहीं था कि मुस्लिम पीरियड में सिर्फ मुस्लिम ही रूलर्स थे और हिंदू पीरियड में सिर्फ हिंदू ही रूलर्स थे। तो इसने ना इंडिया की रिच डाइवर्सिटी के बारे में बात करी, ना इकोनॉमिक कल्चर के बारे में बात करी। तो एक क्लियर पिक्चर पाने के लिए कि इंडिया की history को जानने के लिए historians ने क्या करा, इंडिया की history को तीन पीरियड में डिवाइड करा, ancient period, medieval period and modern period. तो इस क्लास में हम लोग एट्थ क्लास में हम लोग एंशिएंट हम लोग सिक्स क्लास में पढ़ के आए हैं, मिडिवल हमने सेवन्थ में पढ़ा है और एट्थ क्लास में हम लोग मॉडर्न history के बारे में बात करेंगे। मॉडर्न history कहाँ से स्टार्ट हुई? 1750 एडी से लेकर making of the national movement. Modernity reflects material progress, intellectual advancement. जो मॉडर्न पीरियड था वो आपको बताता है कैसे मटेरियल प्रोग्रेस हुआ और कैसे कैसे एडवांसमेंट हुए, वो आपको बताती है modern history. It is associated with the group of all the forces of modernity. ये डील करती है साइंस में क्या इन्वेंशन हुए, equality, democracy, liberty. These forces existed in the West during this period. लेकिन ये जो चीज़ें थी ये वेस्ट में ही उस पीरियड में थी, क्योंकि उस वक्त यहाँ पे ब्रिटिशर्स का रूल था, तो ब्रिटिशर्स के राज में कोई इक्वालिटी जैसी बात नहीं थी, ना ही कोई फ्रीडम था। So this this is why some historian call this period as the colonial period. Colonial period भी इसको कुछ हिस्टोरियन कहते हैं, तो कॉलोनियल पीरियड भी कहा जाता है। कॉलोनाइजेशन होता क्या है? Colonization refers to the process in which the powerful country controls another country politically and economically. इसमें क्या होता है, एक पावरफुल कंट्री दूसरी कंट्री को कंट्रोल करती है, उसके पॉलिटिकल डिसीजन वो लेती है, इकोनॉमिकल डिसीजन वो लेती है। तो इन अदर वर्ड्स में ये कहा जाए कि एक कंपनी, एक कंट्री दूसरी कंट्री को लीड करती है, मतलब एक पावरफुल कंट्री दूसरी कंट्री को पूरी तरह से लीड करती है, उसके सारे डिसीजन वो लेती है, और इसी प्रोसेस को कहा जाता है colonisation. The British and their The British and their missionaries initially came to India for trade and commerce and for spread of Christianity.
The British and their missionaries initially came to India. जो ब्रिटिशर्स बेसिकली इंडिया में आए थे तो बेसिकली उनका मेन मकसद ये था कि वो ट्रेड करने आए थे, व्यापार करने आए थे और अपने धर्म को, क्रिश्चियनिटी को फैलाने आए थे। उनका कोई भी पॉलिटिकल एम्बिशन नहीं था कि इंडिया पे वो कब्जा करेंगे, लेकिन वो इंडिया की वेल्थ को देख के लालच में आ गए और उन्हीं ने यहाँ पे इसके उस ज़माने में जो इंडिया की पॉलिटिकल कंडीशन थी वो अनस्टेबल थी, तो उन्हीं ने उसका पूरा फ़ायदा उठाया और यहाँ पे आके अच्छी पकड़ बनाई इंडिया में और धीरे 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 इंडिया पे पूरा कब्जा कर लिया। आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में। बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर हुई थी। उस बैटल के बाद से इन्हीं ने क्या करा, पूरी तरह इंडिया को अपने काबू में ले लिया और इंडिया को सारे डिसीजंस ये इंडिया के लेने लगे और इंडिया को एक ब्रिटिश कॉलोनी बना दिया इन्हीं ने अट्ठारह सौ अट्ठारह सेंचुरी में, एटीन सेंचुरी में। तो बैटल ऑफ बक्सर और बैटल ऑफ प्लासी के बाद क्या हुआ, ब्रिटिशर्स से जो लड़ाई हुई थी उसके बाद ब्रिटिशर्स ने इंडिया को पूरी तरह अपने कब्जे में ले लिया। इसके बारे में हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद क्या है, हिस्ट्री जो भी हम पढ़ते हैं उसकी कुछ ना कुछ सोर्सेज होती हैं, कहीं से उसको उसकी इंफॉर्मेशन ली गई होती है और उस इंफॉर्मेशन को हमारे सामने रखा जाता है, उससे हम लोग ही सीखते हैं कि पुराने ज़माने में क्या हुआ होगा। तो सोर्सेज बेसिकली क्या होते हैं, वही सोर्सेज जो क्लूज और एविडेंस जो मिलते हैं historians को, उसके रिस्पेक्ट में वो उस पर स्टडी करते हैं और वो उस स्टडी को इन्वेस्टिगेट करके उस पीरियड के बारे में बताते हैं। अब क्या था कि ये मॉडर्न पीरियड था, तो मॉडर्न पीरियड में क्या था, सबसे ब्रिटिश राज था, तो ब्रिटिश के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स थे, उनके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स थे। तो ब्रिटिशर्स क्या करते थे, हर चीज़ को डॉक्यूमेंट करते थे, हर चीज़ को डॉक्यूमेंट करते थे, तो उनका डॉक्यूमेंटेशन बहुत अच्छा था। They got every instruction, plan, policy, treaty, agreement, decision and investigation <clears throat> pen down. उन्हीं ने सारी ट्रीटी, प्लान्स, इन्वेस्टिगेशन सबको पेन डाउन करके रखा हुआ था। It became easier to study, ponder and discuss matter this way. As a result, official letter, memos, noting, reports were written frequently. उस जमाने में मॉडर्न पीरियड में क्या था, ये मेमोज, नोटिंग्स वगैरह ये सब फ्रिक्वेंटली लिखी जाती थी, रिपोर्ट्स वगैरह प्रिंट होती थी। In the early years of ninety these document were copied out. उन्नीस सेंचुरी से पहले इन डॉक्यूमेंट को हाथ से कॉपी किया जाता था, कैलीग्राफिस्ट जो लोग होते थे वो करते थे, लेकिन उसके बाद प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो गया था, फिर प्रिंटिंग प्रेस से इन डॉक्यूमेंट को बेसिकली प्रिंट किया जाता था मल्टीपल कॉपीज में। British also focus on the prevention of this written documents, written records and document. Britishers ने इन डॉक्यूमेंट को प्रिजर्व करने के लिए भी बहुत फोकस करा, उसके लिए उन्होंने आर्काइव्स बनाए, रिकॉर्ड रूम बनाए। हर एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट में अलग-अलग रिकॉर्ड रूम होते थे, कलेक्ट्रेट्स में, लॉ में, लॉ कोर्ट्स में, प्रोविंशियल सेक्रेटरीट्स में सब अलग-अलग रिकॉर्ड रूम्स होते थे। ये रिकॉर्ड रूम्स क्या करते थे, डॉक्यूमेंट्स को प्रिजर्व करके अपने पास रखते थे।
These archives still contain numerous letters, notes and reports that were prepared and sent from one branch of administration to the another. और इन आर्काइव्स में अभी भी बहुत से लेटर्स हैं, बहुत से मेमोज हैं, बहुत से नोट्स हैं जो लिखे हुए हैं, रिपोर्ट्स हैं जो एक विभाग से दूसरे विभाग में भेजी जाती थी। Some were also in the form of instruction and directives. कुछ यहाँ कुछ इसमें डायरेक्शंस भी हैं और इंस्ट्रक्शन भी हैं। इंडियन नेशनल आर्काइव जो इस्टेब्लिश हुई थी 1920 में, उसमें ये सब डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं। ब्रिटिश उस ज़माने में सर्वे कराया करते थे, तो जब ब्रिटिश सर्वे कराते थे तो रेवेन्यू सर्वे कराते थे, बोटानिकल सर्वे कराते थे, जोलॉजिकल सर्वेज कराया करते थे। ये सर्वेज भी प्रिजर्व करके रखे गए, तो ये भी बहुत हेल्पफुल सोर्स है historians के लिए इंडियन history को जानने के लिए। नाइनटीन सेंचुरी के बाद क्या हुआ, जब नाइनटीन सेंचुरी एंड होने लगी तो उसमें क्या था, जनगणना भी कराते थे ब्रिटिश, हर साल दस साल में जनगणना होती थी, जिससे क्या पता चलता था कि किस जगह पे किस प्रोविंस में कितने लोग रहते हैं, कितने रिलीजन्स के लोग रहते हैं, कितना कास्टिज्म है, ऑक्यूपेशंस क्या है लोगों का, इकोनॉमिक कंडीशंस क्या है, इन सर्वे से ये सब पता चलता था। तो ये सब जो डॉक्यूमेंट्स है ये बेसिकली आपके ब्रिटिश के डॉक्यूमेंट्स थे, तो ये ब्रिटिश का पॉइंट ऑफ व्यू बताते हैं ये सारे डॉक्यूमेंट, लेकिन इससे हम पूरी history के बारे में जान नहीं सकते। हमें इंडियंस का पॉइंट ऑफ व्यू जानने के लिए और भी सोर्सेस चाहिए थी जिससे हम इंडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू जान सकते थे। तो अलग-अलग सोर्सेस क्या हुई, तो जो अलग सोर्सेज ये थी कि एंशिएंट टाइम में लोगों को पढ़ना लिखना नहीं आता था, लेकिन मॉडर्न टाइम्स में लोगों ने लिखना चालू कर दिया था और प्रिंटिंग प्रेस के भी इन्वेंशन हो गए थे। तो रसुंदरी देवी पहली वुमेन थी जिन्होंने ऑटोबायोग्राफी लिखी, जिसमें बंगाली में, जिसका नाम था अमर जीबान। तो उस ज़माने में लोगों ने क्या किया कि ऑटोबायोग्राफीज लिखना चालू कर दी, पर्सनल डायरीज लोग लिखते थे, पॉपुलर बुकलेट पब्लिश होने लगी थी, न्यूज़पेपर पब्लिश होते थे, क्योंकि प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो चुका था। तो ये सब सोर्सेज थी उस ज़माने में history की, जिससे historians को इनके बारे में, इंडियन history के बारे में और कायदे से पता चला। जब ये बुक्स प्रिंट होने लगी, न्यूज़पेपर प्रिंट्स होने लगे, जनरल प्रिंट्स होने लगे, तो ये उस ज़माने के हालात को दर्शाते थे ये न्यूज़पेपर्स, पुराने ज़माने के न्यूज़पेपर्स, पुराने ज़माने की किताबें, लोगों ने ऑटोबायोग्राफी लिखी, तो history के बारे में ये सब चीज़ें बताती थी। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स थी उस ज़माने में history की historians के लिए कि मॉडर्न history को जानने की एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स थी। With the invention of the printing press, newspaper booklet was published in large number which serve as the voice of the common man. तो बुकलेट्स वगैरह प्रिंट होने लगी थी जब प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो गया था, तो बुकलेट्स और न्यूज़पेपर प्रिंट होने लगे थे। तो ये कॉमन आदमी की वॉइस थी उस ज़माने में, मॉडर्न, मॉडर्न पीरियड की बात करें तो। कॉलोनाइजेशन क्या है? कॉलोनाइजेशन मैंने आपको बताया, एक पावरफुल कंट्री दूसरी कंट्री को पूरी तरह से कंट्रोल करती है, ये कॉलोनाइजेशन है। मेमो क्या है? एक मैसेज जो एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट को जा रहा है। नोटिंग रिकॉर्ड्स लिख लेना किसी चीज़ को। सेंसस क्या? ऑफिशियल सर्वे होता है पॉपुलेशन का, ये आपका दस साल में होता है, इसको जनगणना बोलते हैं। तो history को तीन पार्ट में डिवाइड करा गया था आपका, period of Indian history, ancient period होता है, मिडिवल होता है और मॉडर्न होता है। एंशिएंट पीरियड आपका छह हज़ार बीसी से 650 CE, medieval period 500 to 1500 CE, modern आपका late 15th century to the beginning of the 18th century. तो history के सोर्सेस क्या हैं हमारे, अभी मैंने बताया ब्रिटिश के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स जो थे वो बताते थे उसके बारे में, history के बारे में, और सर्वे जो ब्रिटिश कराते थे वो जो भी आर्काइव करके रखे गए हैं, और अदर रिसोर्सेज क्या थी, autobiographies, booklets, newspapers, journals, stories, poems, novels, उस ज़माने में जो भी लिखी जाती थी वो उस ज़माने की history को दर्शाती थी। तो I hope so आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। बेसिक इसमें कुछ बात नहीं हो रही है, बेसिक यही बताया गया है कि मॉडर्न पीरियड कहाँ से स्टार्ट हुआ था और क्या-क्या सोर्सेज थी history की। हम लोग आगे चल के नेक्स्ट चैप्टर से इसके और डीप में इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.